अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग? होपफुली आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं आप सबका अपना चैनल budgies parrots information, जहां मैं लेके आती हूं बहुत सी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए और आपके लव बर्ड्स के लिए। होपफुली आप मेरी वीडियोस से बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर रहे होंगे। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और साथ ही साथ अगर आपको अपने बर्ड्स को लेके कोई भी प्रॉब्लम है या कोई भी क्वेश्चन करना है, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं ताकि मैं उससे रिलेटेड वीडियो बना के आपको आगाह कर सकूं और आपकी हेल्प हो सके। फ्रेंड्स, आपने सही पढ़ा कि एक खुराक और ब्रीडिंग सीज़न में अंडों और बच्चों की भरमार भरमार, जितनी चाहे ब्रीडिंग पाएँ। जो अंडे, जो बर्ड्स अंडे नहीं दे रहे वो अंडे देंगे। जो चाहते हैं कि आपके बर्ड्स जो हैं ब्रीडिंग भी करें ज़्यादा से ज़्यादा और बर्ड हेल्दी भी रहे, और तो वो आज की वीडियो पूरी देखें। वो लोग आज की वीडियो पूरी देखें और साथ साथ उसको गौर से सुने भी कि किस तरह से आपने खुराक देनी है अपने बर्ड्स को और कब कब देनी है और कौन सी ऐसी दो चीज़ें हैं जिन्हें मिक्स करके आपने अपने बर्ड्स को देना है और आपके पास अंडों बच्चों की लाइनें लग जाएंगी। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो बिना आपका और अपना टाइम वेस्ट किए ही आ जाते हैं आज के टॉपिक की जानिब कि कौन सी खुराक है और किस तरह से इस्तेमाल करनी है और किन किन बर्ड्स को देनी है। खुराक के बारे में पहले सुन लें कि किस तरह से उसको बनाना है। नंबर वन, आपने एक मेथी लेनी है और दूसरे नंबर पर आपने हरे रंग का लहसुन लेना है। मेथी और लहसुन नॉर्मली आपको हर जगह से मिल जाएगा, हर शहर में ये एक आम सी चीज़ है, आपको मार्केट में बड़ा इजीली मिल जाएगा। तो उसके साथ ही आपने ये दोनों चीज़ें बराबर क्वांटिटी में लेनी है और इनको खुश्क कर लेना है। खुश्क किस तरह से करना है, आपने इसे छाँव में खुश्क करना है और खुश्क करने के बाद आप इसको पाउडर बना लें। जब ये ड्राई हो जाएगी, तकरीबन पाँच से छः दिन में ड्राई हो जाएगा, उसके बाद आप इसको पाउडर बना के मिक्स कर लें। उससे क्या होगा, इसमें मौजूद होती है प्रोटीन, कैल्शियम, विटामिन्स, ये तमाम चीज़ें जो आपके बर्ड्स के लिए ब्रीडिंग सीज़न के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपने अपने बर्ड्स को प्रोवाइड करनी है लाजमन, ताकि आप उनसे भरपूर फ़ायदा हासिल कर कर सकें और ज़्यादा से ज़्यादा ब्रीड भी ले सकें। लहसुन के इस्तेमाल से तो आपका आपके बर्ड्स हीट पर आएंगे और आपके बर्ड्स की इनफर्टिलिटी ख़त्म हो जाएगी। हर बर्ड जो अंडे देगा उसमें से बच्चे भी निकलेंगे और साथ ही साथ उनके बच्चे हेल्दी भी होंगे। आपको बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। आइए तो बात कर लेते हैं कि आपने किस चीज़ पर डाल के देना है। ये चीज़ मैं आपको बाद में बताऊंगी। उससे पहले मैं आपको ये बताती चलूँ कि आपने कितनी देर और कब तक इस्तेमाल करनी है। जैसा कि मैंने आपको इन्फॉर्म किया कि ये बहुत गर्म होता है, एक ही बार आप इस्तेमाल करवाएं अपने बर्ड्स को हफ्ते में। मीन्स कि आपने हफ्ते में जस्ट एक बार अपने बर्ड्स को देनी है, उसके बाद आप ये नहीं देंगे। बहुत ज़्यादा इस्तेमाल इसका आपके बर्ड्स को नुकसान भी पहुंचा सकता है। तो प्लीज़ जिस तरह से कोई चीज़ बताई जाए उसी तरह से इस्तेमाल करवाएं। कुछ लोग इस तरह से करते हैं कि कोई वीडियो यहाँ से ले ली, देख ली यूट्यूब से, कोई किसी की देख ली और सारी गर्म चीज़ें, सारे विटामिन एक ही टाइम पे अपने बर्ड्स को दे रहे होते हैं, तो उस वजह से उनको नुकसान उठाना पड़ जाता है। तो एक टाइम में एक शख्स को फॉलो किया करें और वो प्रॉपर तरह से उन्हें डाइट देने के बाद कुछ किसी और चीज़ की तरफ जाया करें। आ जाते हैं अपने टॉपिक की जानिब। तो मैं बात कर रही थी कि आपने ये डाइट अपने बर्ड्स को एक बार ही देनी है हफ्ते में, और किस चीज़ पर डाल के देनी है ये बताती चलूँ मैं आपको। आपने इसको बॉयल चावलों पर डाल के भी दे सकते दे सकते हैं, सॉफ्ट फूड में मिक्स करके दे सकते हैं, वो पाउडर है। और कितनी मिकदार देनी है, आप तकरीबन टेन पेयर्स के हिसाब से हाफ चम्मच अपने बर्ड्स को पाउडर फॉर्म में मिक्स करके किसी भी चीज़ पर डाल के आप दे सकते हैं, जिस जो चीज़ वो बआसानी और खुशी खुशी से खा लें। कोशिश करें कि अपने बर्ड्स को ऐसी डाइट में मिक्स करके दें जो वो पूरा का पूरा अपना खाना ख़त्म कर लें, यानी कि उनकी पसंदीदा खुराक हो। जैसे कि बर्ड्स चावल बहुत खुश होकर खा लेते हैं, बॉयल चावल, तो आप उस पर डाल के दे दें। तो ये थी मेरी आज की वीडियो जो कि मैंने आपको बताया कि किन दो चीज़ों से आप लोग बड़ी आसानी से अपने बर्ड्स की ब्रीडिंग को बढ़ा सकते हैं और उनको हेल्दी रख सकते हैं और उन्हें बीमारियों से बचा सकते हैं। तो जब उनको हर तरह के प्रोटीन्स, विटामिन्स, मिनरल्स मिलते रहेंगे, कैल्शियम मिलता रहेगा, तो वो जाहिर सी बात है वो हेल्दी भी रहेंगे, उनकी बॉडी स्ट्रॉन्ग रहेगी, उनका इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग रहेगा, वो बीमारियों से बचे रहेंगे। और साथ ही साथ आपने उनकी केयर करना भी बहुत ज़रूरी है। मौसमी हालात से उन्हें बचाना है कि जैसे उनको ज़्यादा सर्दी नहीं लगने देनी, ज़्यादा गर्मी नहीं लगने देनी। अब का जो मौसम चल रहा है ये भी उनके लिए थोड़ा सा सख्त मौसम है, मीन्स कि हम लोग गर्मी से सर्दी की तरफ जा रहे हैं, तो इस टाइम पे जो हवाएं चलती हैं, जो बर्ड्स आउटडोर आउटसाइड पे होते हैं, तो आपको चाहिए कि उनको कवर रखें, उनको डायरेक्ट हवा ना लगने पाए और साथ ही साथ उनका डाइट का ख्याल रखिएगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं आपसे किसी नई वीडियो में किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।